NIOS के दसवीं और बारहवीं के स्टूडेंट्स हैं। देखो, इस Video में हम देखेंगे कि आप E-service के थ्रू क्या क्या चेंजेस कर सकते हो क्या क्या करेक्शन कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाल रखा है जो NIOS ने रिलीज़ किया था। और ये नोटिफिकेशन नया नहीं है, पुराना ही है, लेकिन यहाँ पर आपको काफ़ी सारी चीज़ें जानने को मिलेगी, तो इसलिए मैंने ये नोटिफिकेशन को निकाल रखा है। तो देखो, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि E-service के थ्रू आपको जो फैसिलिटीज़ मिलती है, यानी कि चेंजेस करवाने के लिए, ऐड करवाने के लिए, करेक्शन करवाने के लिए, उनका आपको यहाँ पर नाम दिया गया है और पेमेंट आप किस तरीके से कर सकते हो, ये सारी चीज़ें इस नोटिफिकेशन में आपको बताया गया है। ठीक है, तो यहाँ पर हम वन बाय वन करके समझ लेते हैं। जैसे कि सबसे पहला जो है लर्नर नेम करेक्शन। जैसे कि अगर आप NIOS के NIOS के स्टूडेंट हो और अपने नेम में करेक्शन करवाना चाहते हो तो आप E-service के थ्रू करवा सकते हो। अगर आपको फादर नेम में करेक्शन करवाना है तो भी आप करवा सकते हो। रिलीजन करेक्शन करवाना हो, जैसे कि अगर admission के टाइम आपने हिंदू टू मुस्लिम कर दिया हो या मुस्लिम टू हिंदू कर दिया हो, तो ये भी आप चेंज कर सकते हो E-service के थ्रू। और प्रीवियस क्वालिफिकेशन अगर आपको चेंज करवानी हो, जैसे कि आपको मान लो कि 2021 में आपने पास आउट हुआ है लेकिन 2020 का उसमें आ रहा है पास आउट, तो ये भी आप चेंज करवा सकते हो। गार्डियन नेम चेंज करवा सकते हो, गार्डियन नेम करेक्शन करवा सकते हो और स्टडी Medium चेंज करवा सकते हो। ठीक है, जैसे कि काफ़ी बच्चे क्या करते हैं कि जोश जोश में आकर इंग्लिश Medium ले लेते हैं दसवीं या बारहवीं क्लास के admission के टाइम। तो अगर आपको हिंदी करवाना है, इंग्लिश टू हिंदी करवाना है, तो वो भी आप E-service के थ्रू करवा सकते हो। अपने date of birth में आपको करेक्शन करवाना है तो करेक्शन करवा सकते हो। अपने date of birth में अगर आप चेंज करवाना चाहते हो अपने date of birth को, तो चेंज भी करवा सकते हो। और यहाँ पर आपको सोशल कैटेगरी चेंज का भी ऑप्शन मिलता है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप मान लो admission के टाइम आपको S C, S T, O B C का आपके पास सर्टिफिकेट नहीं था, लेकिन आप सच में बिलोंग करते हो, और अगर आपने अब एस सी या ओ बी सी जिससे भी आप बिलोंग करते हो उसका सर्टिफिकेट बनवा लिया है, तो उसे आप NIOS के पोर्टल पर कैसे अपलोड कर सकते हो, जो आपको छूट मिलेगी, जो आपको फैसिलिटीज़ मिलेगी एक्स्ट्रा, उसे आप कैसे ले सकते हो। तो अगर आप ये अपलोड करना चाहते हो अपने S C, S T, O B C का सर्टिफिकेट, तो वो भी आप E-service के थ्रू कर सकते हो। डिसेबिलिटी चेंज, अगर आपको कोई डिसेबिलिटी है और admission के टाइम आपने सर्टिफिकेट की वजह से वहाँ पर नो सिलेक्ट कर लिया था, तो वो भी अपलोड यहाँ पे कर सकते हो E-service के थ्रू। आपको सब्जेक्ट अगर ऐड करना है, जैसे कि ऑप्शनल सब्जेक्ट जो होते हैं काफ़ी बच्चे रखते हैं जिनसे उनको पास होने में पास होने में हेल्प मिलता है उनको, तो अगर आप ऑप्शनल subject add करना चाहते हो, रखना चाहते हो, तो वो भी आप E-service के थ्रू कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पर नीचे भी कुछ दिया गया है जहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर पहले नंबर पर दिया गया है चेंज सब्जेक्ट। जैसे कि मान लो कि आपने कोई ऐसा सब्जेक्ट ले लिया है जिसमें अब आपको इंटरेस्ट नहीं है पढ़ने में, तो उस सब्जेक्ट को आप चेंज भी कर सकते हो, रिप्लेस भी कर सकते हो, उसके जगह कोई आसान सा सब्जेक्ट भी ले सकते हो। तो ये फैसिलिटी भी आपको E-service पे मिलती है। और दूसरा यहाँ पर दे, देख देख पा रहे होंगे आप, add change T O C. T O C का मतलब आप समझते होंगे transfer of credit credit system होता है। इसमें होता क्या है कि काफ़ी बच्चे जो है ना रेगुलर से करके आते हैं और रेगुलर करते समय अगर वो एक या दो सब्जेक्ट में फ़ेल हो जाते हैं तो उनको NIOS क्या करती है कि उनको ऑफ़र करती है कि आप सिर्फ फेल हुए सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दो, हम आपको पूरी marksheet दे देंगे। पहले वाला जो आपने एग्ज़ाम दिया था जिसमें आप पास हो उसको हम एग्ज़ाम नहीं लेंगे, बस जो आप फेल हो उसमें आपको एग्ज़ाम देना है और आपको पास करके हम अपना सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये भी आपको फैसिलिटी जो है E-service के थ्रू मिलती है। चेंज study centre का आपको फैसिलिटीज़ मिलता था, लेकिन अभी ये जो लिंक है ना एक्टिव नहीं है, यानी कि लिंक E-service से हटा दिया है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना कि study centre change करने का जो लिंक है ना ये आपके डैशबोर्ड में से यानी कि E-service के पोर्टल से हटा दिया है। ये जब भी आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, उसके लिए आप बेफिक्र रहना। अगर आपको करेक्शन वो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस चेंज करवाना है तो वो आप करवा सकते हो, ठीक है। अगर आपको आईडी कार्ड अपनी मंगवानी है NIOS से प्रिंटेड, यानी कि उस पर आपको सिग्नेचर वगैरह मोहर वगैरह सब चीज़ मिलेगा NIOS का, वो वाला अगर आपको मंगवाना है अपने आईडी कार्ड तो भी आप E-service के थ्रू मंगवा सकते हो। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना है तो वो भी आप E-service के थ्रू करवा सकते हो। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में सारे ही आ जाते हैं, आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो उसकी वेरिफिकेशन आप E-service के थ्रू करवा सकते हो। जैसे कि काफ़ी बच्चों का क्या होता है कि जो admission लेते हैं ना उनका admission पेंडिंग में ही रह जाता है, तो वही ये बोल रहा है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आप दोबारा से करवा सकते हो, admission को आप कंफर्म भी करवा सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ये सारी सर्विसेज आपने जान लिया है, तो यहाँ पर आप ये जान लो कि आप पेमेंट कैसे कर सकते हो। तो देखो, पेमेंट करने के लिए आपको ऑनलाइन के ऑप्शन मिलते हैं। ऑनलाइन में आपको सारे ऑप्शन मिलेंगे, नेट बैंकिंग मिलेगा, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड मिलेगा, यूपीआई मिलेगा, जिसमें आपको पेटीएम, गूगल पे, भीम पे, ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताऊँ कि जितने भी फैसिलिटीज यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में आपको दिख रहा है, इसके ऊपर मैंने सारी डिटेल में Video बना रखी है। और आपको जैसे कि इनमें से कोई भी यूज करना है, जैसे कि नेम करेक्शन करवाना है, फादर नेम करेक्शन करवाना है, study centre change करवाना है, या फिर आपको subject add करवाना है, Medium चेंज करवाना है, इन सब पे मैंने Video बना रखा है डिटेल में। और लाइव मैंने फॉर्म फिल करके दिखाया है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको मैंने पेमेंट करके दिखाया वहाँ पर, और पेमेंट करने के बाद आपको ये भी बताया कि ये कितने दिनों में अप्रूवल मिल जाएगा आपको और कितने दिनों में ये करेक्ट हो जाएगा या करेक्शन हो जाएगा। तो अगर आपको इनमें से किसी का भी नीड है, यानी कि इनमें से कोई आप फैसिलिटीज़ का यूज़ करना चाहते हो, तो मेरे चैनल पर आपको इन सब का Video मिलेगा, आप जाके उनका यूज़ कर सकते हो और अपने नीड के अकॉर्डिंग अपने नीड के अकॉर्डिंग उनका यूज़ करके अपने करेक्शन करवा सकते हो या चेंजेस करवा सकते हो, या अगर आपको ऑर्डर करना है कुछ तो ऑर्डर कर सकते हो इस सर्विस के थ्रू। तो अगर आप Video पहली बार देख रहे हो मेरे चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मैं ऐसे ही Video को बनाता रहता हूँ NIOS के स्टूडेंट्स के लिए। और Video अगर थोड़ी बहुत अच्छी लगती है, इन्फॉर्मेटिव लगती है, लाइक कर देना। मिलते हैं अगले Video में।